हेलो फ्रेंज वेलकम टो माई चैनल है तो आज मेरे पास एच्पी का डी एल फिफ्टी एले डी सेवेंजिरो थीडिपी जो रिविशन वन का है तो इसका पिछली बार एक वीडियो बना है तो जो शोटकुट मेठोट का जो जब इस लाइट नहीं जलेगा तो अपका कर सकते हो तो अज में और दूसरा एक वीडियो जिसमें इसका यह लाइट भी नहीं जलता है और जामपर कारने की भी बात शॉटकुट लेने की बार इजार से हमारा जो फास मों सब्सक्राइट में जो भोल्टेज नहीं होता है उसमें जो शॉटकुट लेते वह चार्ज नहीं लेते है बैटरी का तो आज उसका ही solution करने वाल है ठीक है तो क्यों नहीं होता है वह आज फिलर कुछ भी दिखा देंगे बहुत कुछ तो आज पहले दिखा देते है इसका जो charging voltage जो इसमें अभी देखो लाइन में दे रही हूँ लाइट नहीं अभी गलो हो रही है ठीक है अभी गलो है कभी कभी गलो नहीं होता है तो यह जब होता है तब क्या करना है ठीक है तो अभी गलो हो रही है कभी यह नहीं होता है मैंने इसका आइसी दो तीन बर्ट चेंज करके भी देखा था पहले मुझे समझ नहीं है था बाद में थोड़ा चार्सेश देखा तो अच्छे से देखने के बाद मैंने देखा इसका प्रॉब्लेम क्या हुआ तो प्रॉब्लम देखने के बाद मैंने सोचा ठीक है इसके उपार एक वीडियो जरूर बना चाहिए और आपको सिखाना भी चाहिए ठीक है तो इसको जब लाइट जलता है कभी-कभी इसका चार्ज नहीं होता है अवे में इसका फेलल चेक करके तो लाइट तो जल रही है ब यह अब इसका चर्ड करा तो नहीं दीख रही है तो मैं एक बार इसका सवल्ब कर देता हूं अ मैं बता देता हूं देखो इसका जो में काराण क्या है इसका चार्जिंग आइसी का के पी यू टुएंटी मैंने साच करके दिखा जेंगा इसके में ले लेता हूँ देखो इसके में टिक में लिया इसके में लेने के बाद हमारा जो इसके में जो हमारा फिन बोल्टेज आती है डायट के साथ तो जब हमारा फिसी देने के बाद हमारा क्या होता है देखो स्लो नामबर पिन में जो रीजन बोल्टेज शिक्स बोल्ट वह हो जाता है तो वह होने के बाद हमारा मोस्पेट चालू सरी हमारा आइसी खुच चालू होते हैं इसके बाद हमको क्या चाहिए एसी ओके और हमारा इधार देखो आइलिम दस नमबर पांच नमबर यह दोनों पिंग में बोल्टेज होना चाहिए जो देखो बोल्टेज कहां से आ रही है अवारा थिरी प्लास थी वोल्ट एल और एसी ओके भी थिरी वोल्ट एल एक रेइस्टार के थुरू और इसका जो ट्यन नमबर पिंग है उसको एक प्रेश के लिए तो इधर एक वोल्टेज त्री वोल्ट गायव हो चुका है नहीं हो लगा है तो यह थिरी वोल्ट कहां से आती है आज उसको हम देखें इसका बाट प्लेस कहां से है तो इसका कॉपी किया कॉपी काने के बाद कि इसको सार्च करता हुँ थिक हमारा चार्जी नैसी में ही दिखा लगी है अभी इधर आती है तो इसको देखो इसका 35 से खोल चुका है एक 5 बोल्ट अलो एच पी और एक 3 बोल्ट अलो एच पी तो इसका देखो 19 बोल्ट इधर आरके भी इधर आ रही है प्लास इधर से हमारा इसका जो एक रान नमबर पीन में इधर आ रही है ठीक है तो इसका 3 बोल्ट इधर से आ रही है देखो 3 बोल्ट बेल जो हमारा 35 का LDO है एक LDO 3 बोल्ट का LDO एक 5 बोल्ट का LDO तो ये वोल्टेज आईसी जब तक जर जेनरेट नहीं करेगा तब तक हमारा चार्जिंग आई सी स्विचिंग नहीं करेगा बैटरी चार्जिंग के लिए तो उसको ही आज हम स्वाल करने बाले पहले चेक करना है इसका जो 19 वोल्ट है हमारा वी सी से वह सही है के नहीं ठीक है अभी मैंने दिखाया इसका अभी जो लाइट ग्लो रही है वह कभी कभार ग्लो नहीं होता है वह चला जाती है इसका कुछ दिखकत है ठीक है बूर्ड में तो इसका कोई ना कोई लाइन लूस कनेक्शन बाकुछ ड्राइब हो चुका है इसलिए इसका नहीं होड़े ठीक है तो इसका एगरा नंबर पिंज जो कि नाइटीन वोल्ट इसको कॉपी कर लेते है एक बात और इधार कि पेस्ट करके सार्च कर देखते हैं कहां से आगी है कि तो इसको कॉपी कर लेते हैं अगरे तो इसको लिए दिखा देता हूँ इधर से आ रही है ठीक है जिसका बॉल्टेज को इधर एक कोईल के हो के आना चाहिए तो इधर देखो अधर दिया हुआ है तो इधर डिरेक्स इधर आएगा तो इधर डिरेक्स नहीं आरहे हैसे तो इसके लिए वोल्टिज गाया बहुत चुक्टर तो इसका हमारा 35 सी भी चालू नहीं हो रहा है इसके पंचया से हमारा बॉर्ट का चार्जियाए से भी स्वीचिंग रही करे खें तो देखो स्वीचिंग नहीं करें तो इसको क्या सो लूशन अभी देखता हूँ अभी आ रहे है ठीक है तो मैं फिलल आपको दिखा देता हूँ मैंने इस प्रॉब्लम को मैंने बहुत बढ़ देख चुका हूँ तो इसलिए आपको solve करने के लिए दिखाऊंगा देखो इसका क्या करना है हमारा 35C में जाना है जो PU2 लिखा है तो PU2 में अभी इसका भूल्टेज आएगा तो इसका देखो जो एक पाच पाच दस एगरा नमबर पिन में 19 वोल्ट गाइब हो चुका था मैंने चेक करके देखा था खुद तो आभी इसमें कैसे आ रहे है मुझे पता नहीं ठीक हो चुका है अटोमेटिक लिए अभी कभी नहीं हो तो इधर मैं देखा देता हूँ एक चीज तो इधर देखो मैंने इसको लागा देता हूँ लागाने के बाद मैं देखा देता हूँ ए तो लाइट अभी ग्लो करिये तो इधर देखो मैंने प्रोब को रखा और वोल्टेज रेंज में लिया और इधर देखो मैंने दिखा इसका यूता देता हूं कि इसका नंबर पीन में अभी है, 95 वोल्ट है तो कि अनिधी अलकि horn अलल्द एसा को लिएल्डोड़ पार बिंसे जो खाध के शॉता नंबर पांड़ नमबर पेन से तो इसको को देखो ढ disp i love a system करना है तो मैं इसको कर शेशचर्ज़िंग प्रॉबल इसलिए हो रहा diet तो इसको छोड़के मैं इधर एक वाय लेकर इसको में जांपर अभी करके दिखा देता हूँ जोस्ते यह प्रब्लम दोबारा नहीं आए नहीं आएगा मेरे पास इसलिए काम को दिखाना है देखो मैं इधर एक चांपर तो करना है जांपर लगाया जांपर लगाने के बाद हमको इधर देना है तो इधर देने के लिए हमको कह करना है इसको काट करना है काट करके इधर हमको इसको सोल्डिंग कर देना है तो हमारा प्रब्लम सोल्ब हो जाएगा और दूबरा सने अभी आ रही है कभी-कभी ओ लाइट आ जाती है तो मुझे कोई इसका रिक्स नहीं लेना है कास्टमार को दे दूँगा तो मैं दूबरा मेरे प्रसिटर नहीं आ हुआ है कि जमपर लगा दूँगा और जमपर लगाने के बाद है कर्दिया और जमपर पुरा हो चुका है थिकर तो जमपर पुरा हूच यह करना है इसको चार्जिंग करके दिखाना है तो आभी मेरे पास बैटरी लगा देता हो लगाने के बाद, इड़ देको में लगाया में इसकी के बाद, देखो के इस चाडशी और एप्एपाइड हो चुका है, मैंने देखो, इसका आईसी मैंने चैंच हिया था इड़्रय चैंच हिया अब जिएंच हिए था इतले पर्रब्ल्ब्लम हो शुल्ब था तो इसलिए मैं इधार इसको जंपर लगा दिया तो इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है तो ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल को सब्सक्राइब करो और ज्यादे से ज्यादा बेल आइकन को ठोस मार के रखो और श्यार भी करो इस वीडियो असके लिए इतना ही यादी ज्यादे से ज्यादे से एल ठावश घर जा प्रणे जिए और भी करो ऑट है ऐसे वीडियो जादे से लिए वीडियो ख्वश्ते आवड़ जा ऑटार रहा है तो